नमस्कार, जय जोहार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। वर्षा ऋतु आ चुकी है, ऐसे में जितने भी बरसाती झरने waterfall होते हैं सभी में पानी बहना चालू हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को हमारे छत्तीसगढ़ के गरियाबंद जिले में स्थित top 5 waterfall के बारे में बताने वाला हूं, जहां पर बड़ी दूर दराज से लोग घूमने के लिए, देखने के लिए जाते हैं। दोस्तों चलिए आज का हमारा यह वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो आप लोग पूरा जरूर देखिएगा। आज की इस लिस्ट के पहले नंबर का waterfall है ghatarani jatmai waterfall. ghatarani jatmai दोनों अलग अलग waterfall है और दोनों के बीच की दूरी लगभग 25 किलोमीटर के आसपास है। यकीन मानिए दोस्तों, दोनों waterfall बेहद ही खूबसूरत है। जब अत्यधिक वर्षा होती है, तेज बारिश होती है तो इनका रौद्र रूप देखते ही बनता है और उन्हीं रौद्र रूप को देखने के लिए बड़ी दूर दराज से अलग अलग जिले के लोग आते हैं। इसके अलावा छत्तीसगढ़ से लगे हुए जो अलग अलग राज्य है वहाँ से भी लोग आते हैं। इनकी खूबसूरती, इनका झरना जो पानी नीचे गिरता है पहाड़ों से, देखते ही बनता है। इसके अलावा इस जगह पर मंदिर भी है। अगर आप लोग आते हैं तो झरने के अलावा मंदिर की भी दर्शन कर सकते हैं। मंदिर के अंदर माता रानी विराजमान है। दोस्तों यह waterfall, यह झरना रायपुर से लगभग छिहत्तर किलोमीटर और अपने जिला मुख्यालय गरियाबंद से लगभग बत्तीस किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ तक आप अपने बाइक, कार या फिर पर्सनल और किराया वगैरह कर कर इस जगह में पहुँच सकते हैं। इस लिस्ट के दूसरे नंबर पर है Chingra pagar waterfall. पिछले साल यह waterfall बहुत ही ज़्यादा चर्चे का विषय रहा था दोस्तों। पिछले साल इस waterfall में बहुत ज़्यादा बाढ़ आई थी, काफ़ी लोग उस जगह में फंस गए थे। उनका वीडियो आप लोगों ने कहीं ना कहीं सोशल साइट, यूट्यूब, इसके अलावा न्यूज़पेपर में देखा होगा, सुना होगा, पढ़ा होगा। यह एक बरसाती झरना है। बरसात के दिनों में इनकी सुंदरता देखते ही बनता है। पहाड़ों से लगभग 110 फीट की ऊंचाई से नीचे गिरते हुए इस झरने की आवाज़ और इनकी सुंदरता आपके मन को मोह लेगा। दोस्तों Chingra pagar waterfall रायपुर से लगभग बयासी किलोमीटर और अपने जिला मुख्यालय गरियाबंद से लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पर चिंगारा नामक गांव के जंगलों पर स्थित है और इन्हीं गांव के नाम पर इस जगह का नाम, इस waterfall का नाम Chingra pagar रखा गया है। इन जंगलों में लगभग तीन किलोमीटर ट्रैकिंग करके अंदर जाना होता है, तब यहाँ जलप्रपात आपको देखने के लिए मिलेगा। दोस्तों हमारा अगला और तीसरे नंबर का जलप्रपात है devdhara जलप्रपात। यह जलप्रपात उद्यंती अभ्यारण्य क्षेत्र के दो पहाड़ियों के बीच में स्थित है और बारिश के दिनों में लगभग 60 से 70 फीट की ऊंचाई से जब पानी नीचे गिरता है तो इनकी सुंदरता देखते ही बनता है। devdhara जलप्रपात की प्राकृतिक सुंदरता देखने लायक है। यहाँ की सुंदरता देखकर आपका मन मोहित हो जाएगा। दोस्तों यह जलप्रपात मैनपुर से लगभग 40 किलोमीटर, गरियाबंद से लगभग 87 किलोमीटर, इसके अलावा रायपुर से लगभग एक सौ छिहत्तर किलोमीटर की दूरी में स्थित है। आप जांगड़ा, पायलीखंड होते हुए या फिर बेसरझार होते हुए इस जगह पर पहुंच सकते हैं। यहाँ तक पहुंचने के लिए कच्ची पक्की सड़कें आपको मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और चौथे नंबर का जलप्रपात है SindurKhol जलप्रपात।
यह जलप्रपात तीन चरणों से होकर गिरने वाला बेहद ही खूबसूरत झरना है, जो गरियाबंद से लगभग 15 किलोमीटर, राजिम से लगभग 30 किलोमीटर की दूरी में स्टेट हाईवे 130 से लगे हुए कच्ची पक्की सड़कों से होते हुए छोटी छोटी दो तीन नदियों को पार कर कर घने जंगलों के बीच में जाने पर मिलता है। दोस्तों, यह झरना भी एक बेहद ही खूबसूरत झरना है। यहाँ की प्राकृतिक सुंदरता, इस झरने की आवाज़ें आपके मन को मोह लेगा। बड़े बड़े चट्टानों के बीच में गिरते हुए झरने, उनकी प्राकृतिक सुंदरता आपके मन को मोहित कर देगा। ऐसा लगेगा कुछ पल इस जगह में ठहर जाऊं, इस पेड़ के नीचे बैठूं और बस इस झरने को निहारते रहूं। दोस्तों, इस जलप्रपात के पास में ही गजपल्ला waterfall है। अगर आप लोग SindurKhol जलप्रपात जाते हैं तो गजपल्ला जलप्रपात भी जाइएगा, या फिर आप लोग गजपल्ला waterfall आते हैं तो SindurKhol जलप्रपात भी जाइएगा। दोनों जलप्रपात एक दूसरे के नज़दीक हैं, आप लोग जाते हैं तो दोनों ही जगह घूम सकते हैं। दोस्तों, आज का हमारा अगला और अंतिम जलप्रपात है Jharjhra जलप्रपात। इस जलप्रपात को बहुत ही कम लोग जानते हैं। इस waterfall के बारे में लोगों को उतना ज़्यादा जानकारी नहीं है। यह भी गरियाबंद जिले में स्थित है और एक बहुत ही बेहद सुंदर जलप्रपात है। आप लोग इस जगह में घूमने के लिए आ सकते हैं। दोस्तों, यह जलप्रपात रायपुर से लगभग 70 किलोमीटर, राजिम से लगभग 27 किलोमीटर की दूरी पर मुरबुरा गांव की पहाड़ियों पर स्थित है। यहाँ पर आप लोग अपने दो पहिया वाहन या फिर चार पहिया कार से आ सकते हैं।